आपका डिवाइस ROOTED है, मेरा डिवाइस भी ROOTED है। अगर आपका डिवाइस ROOTED है तो कुछ तो इंटरेस्टिंग चीज़ें हम कर सकते हैं अपने डिवाइस में। तो मैंने इंस्टॉल किया एल एस पोज को। एल एस पोज अगर आपको नहीं पता, एक्सपोज फ्रेमवर्क है जिसकी हेल्प से आप काफ़ी सारे ट्वीक्स को अपने एंड्रॉइड, अपने ROOTED Android में ट्राई कर सकते हैं। हमने लेटेस्ट ट्राई किया था हुक वी आई पी नेम का, ये एक मॉड्यूल है जो आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। It unlocks some of the premium membership. ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ हमें देखने को मिलेगी। अब मैं आपको इसका एक बेनिफिट भी बताता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर एग्जांपल के लिए तीन ऐप्स को चूज़ किया, डब्ल्यू पी एस और हमारे पास एक लॉन्चर है, एक और से मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए मेरे पास इसका प्रीमियम ऑलरेडी अवेलेबल है। वैसे अगर आप इसके कुछ मॉड्स वगैरह you know आप डाउनलोड करते होंगे, मेरे ख्याल से काफ़ी सारे यूजर्स करते हैं, लेकिन वहाँ पर क्या होता है आप उसको थर्ड पार्टी सोर्सेज से डाउनलोड करते हैं, वहाँ पर कुछ इशूज़ हैं, सिक्योरिटी इशूज़ होते हैं। ये डिफ़ॉल्ट आपको प्ले स्टोर पे ऐप्स में ही वही सेम आपको मेंबरशिप देखने को मिलेगी। I will not recommend you, दोबारा से मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आपको जस्ट ट्राई करना है कि इसके प्रो में देखने को क्या क्या मिलता है, सिर्फ उसके लिए कीजिए। अगर आपको अच्छा लगे, आप इसे डेली लाइफ में यूज़ करते हैं तो आप डेफिनेटली इसको परचेज कीजिए। आप देखिए मेरे पास नियाग्रा लॉन्चर अवेलेबल है। अगर मैं बात करूं, मैंने तो नियाग्रा लॉन्चर को ऑलरेडी परचेज किया हुआ था अपने दूसरी आईडी से, मेन ईमेल आईडी से मैं वहां से यूज़ कर रहा हूं। यहाँ पर मैंने इसको टेस्ट करने के लिए बताया कि अगर आप इसका प्रो वाला वर्जन ट्राई करते हैं तो आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे and with the help of this module आप उसको अनलॉक कर पाएंगे। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और ये गूगल प्ले स्टोर से कोई पैच्ड वर्जन नहीं है जो हमने गूगल से डाउनलोड किया है पी के एच सिक्टा, तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी जो कि एक्चुअली में काफ़ी अमेजिंग है। और एक और चीज़ जिसका नाम है थैनॉक्स, ये एक आपके डिवाइस के लिए टूल है। मैंने इसको एक टाइम पहले वीडियो बनाया था इसके ऊपर। आप अपने डिवाइस में काफ़ी सारे ट्वीक्स को अप्लाई कर सकते हैं। ऑप्शंस काफ़ी सारे देखने को मिलता है, लेकिन मुझे वन ऑफ the best लगता है। इसमें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है जिसका नेम है इनकोग्निटो मोड। उससे आप किसी भी ऐप में इनकोग्निटो मोड को इनेबल कर सकते हैं। उस ऐप में जो भी आप करेंगे उस ऐप को इन्फॉर्मेशन मिलेगी नहीं कि आप क्या कर रहे हैं। ये एक बहुत अमेजिंग फीचर है, काफ़ी अंडररेटेड है। ये ये भी पेड है, I mean free options भी हैं, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें पेड वाले ऑप्शंस में देखने को मिलेंगी और वो मेंबरशिप भी हमें इसमें अनलॉक्ड देखने को मिलेगी। अब मैं बात करता हूँ इस मॉड्यूल के बारे में। ये जो मॉड्यूल है हुक वी आई पी name से, ये आपको एल एस पोस्ट में देखने को मिलेगा, जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। कुछ एंड्रॉइड ऐप्स में उसके प्रीमियम मेंबरशिप को ये अनलॉक कर देता है। वैसे सभी ऐप सपोर्ट नहीं करते, तीन ऐप्स जो मैंने आपको अभी बताए हैं ये तो परफेक्टली काम कर रहे हैं, सपोर्ट करते हैं, और बाकी जो लिस्ट ऑफ the apps है वो मैं आपको बताऊंगा, उतने ज़्यादा काम के नहीं है, लेकिन कुछ हैं मे बी आपके काम के हो सकते हैं, तो आप उन्हें ट्राई कर सकते हैं। अब बात करते हैं इंस्टॉलेशन के बारे में। मैंने यूज़ किया था कर्नल एस यू इंस्टॉल करने के लिए एल एस पोस्ट को। एल एस पोस्ट को इंस्टॉल करने के लिए आप magisk को यूज़ कर सकते हैं, कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यूज़ किया था कर्नल एस यू को, मुझे कोई इशूज़ नहीं है। आपको जाइजिस को इंस्टॉल करना है और आपको एल एस पोस्ट को इंस्टॉल करना है। दोनों को इंस्टॉल करने के बाद आप यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़, अनमाउंट मॉड्यूल्स बाय डिफॉल्ट, इसे आपको ज़रूर डिसेबल करना है सेटिंग से। बाकी सब चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। Thanks for watching, will see you the next one, take care.